दोस्तो इस दुनिया में जानवरों की तमाम प्रजतिया पाई जाती है लेकिन एक आम आदमी अपनी पूरे जीवन में बहुती कम जानवरों को अपनी आखों से देख पाता है इस दुनिया में पाई जाने वाले इन तमाम जानवरों में से कुछ जानवर ऐसे होते हैं जिसे क्योवल नसीब वाले लोग ही दिख पाते हैं और अगर आप इस वीडियो में आज चुके हैं तो आप भी उनी में से एक हैं क्योंकि मैं पूरे यकिन के साथ कह सकते हूं कि आज की इस वीडियो में हम आपको जिन जिन जानवरों को दिखाने वाले हैं उन्हें आप इसके पहले कभी नहीं देखे होंगे तो वीडियो में आगे बने सपाले आपसे बहुत इतना ही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को वंत तक जरूर दिखेगा क्योंकि आज की ये वीडियो काफी ज्यादा इंट्रेस्टिंग होने वाली है तो चलिए वीडियो को इस चार्ट करते हैं प्लेटिपस ये जीव प्लेटिपस के नाम से ज्याना जाता है इसका सरीव दिखने में काफी अजीब होता है इसे अगर कोई एक बर देख ले तो इसे भूल पाना मुश्किल हो जाता है इस जनवर का मूह बत्ता के जैसा और इसका सुरील किसी दूसरे चानलों के जैसे दिखता है ये जनवर काफी रियर होते हैं प्लेटिपस के लंबाई 50 सेंटिमीटर्स तक हो सकती है तो वही उसका वज़ान एक किलो से अढ़ाई किलो तक ये जनवर दिन का बज़ाय रात में ज्यादा सिकार करते हैं आपको बता दे कि प्लेटिपस के पास एक खतरनाक जहर भी होता है जिसका उपियाग वह अपने सुरक्षा के लिए करता है दोस्तों इसके नाम से ही पता चलता है कि ये जनवर चीटियों को खाने में माहिर होता है और बेहदी अजीव दिखने वाला योजीव अपनी अजीव सारीरिक बनावर के लिए जाना जाता है पुरी दुनिया में एन्टीटर्स की चार नसले पाई जाती है और चारों काफी अजीव होते हैं आपको जनका हैरानी होगी कि इनकी जीव की लंबाई लगभग दो फिट तक हो सकती है बताया जाता है कि योजीव एक दिन में लगभग 30,000 चीट्टियों को खा लेता है सूबिल स्टर्क दोस्तो आज तक आपने बहुत सारे सारस को दिखे होंगे लेकिन अफ्रिका में पाई जाने वाले सूबिल नाम की सारस को आप कभी नहीं देखे होंगे इस पक्ची का सूबिल नाम इसके जूते के जैसा दिखने वाले चोच से पड़ा है इसका चोच साधारन सारस के चोच से बिलकुली अलग और बड़ा होता है इसका बदन 8 किलोग्राम तो वहीं इसकी हाइड 5-6 फिर तक हो सकती है आपको बता देगी यह दूरलब सारस की प्रजाती काफी रियर है और यह पूरी दुनिया में मात्र 8,000 ही बचे है दोस्तो यह एक बहुती अनविलीवर क्रियेचर है आप देखकर चोख जाएंगे कि यह बिलकुल है किसी पोधे के पत्तों की तरह दिखता है लेकिन यह एक मचली है जो कि समुदर में पाई जाने वाली सीहर स्प्रजाती से बिलोंगे करती है दोस्तो यह एक अदबुत जीव है जिसे आप इसके पले कभी नहीं देखे होंगे लेकिन सबसे दुखी बात यह है कि यहाँ क्रियाचर अब बिलोप थोने के कगार पर आ चुका है तो दोस्तों यह रहे हैं धरती के कुछ बेहादी दूरलव जानवर जो तो हमें आपके लिए वीडियो बनाने में काफी जाना मेहनत लगती है और आपको वीडियो का लाइक कर चैनलो को सस्काइब कर दे में एक सेकेंड का भी समय नहीं लगेगा ताकि आपको ऐसे इंटरेस्टी वीडियो देखने के लिए मिलती रहे